हाथ्सा दर्द जीत या हार स्टापलस के सीरियल कुलफी कुमार बाजे वाला में आ गया है जूमर वाला ट्विस्ट खत्रे में पड़ गई है सिकंदर की जान असल में इस सिंगिंग कॉंपेटीशन में सिकंदर और कुलफी पहुँच गए हैं सूफियाना राउन में स्टेज पर पहुँचते ही सिकंदर सूरो की महफिल सजाते हैं लेकिन कुलफी है खामोश असल में चली गई है कुलफी की आवाज और ये दर्द कुलफी और सिकंदर के चहरे पर साफ जाहिर है कुलफी सिकंदर जी के साथ गाना गारी अपने बाबा के साथ तो कुलफी के अंदर एमोशिन्स तो बहुत सारे हैं उसको कहीं कहीं अच्छा भी लग रहा है कहीं कहीं बुरा भी लग रहा है कि उन्होंने मुझे घर से भार निकाल दिया और अब मेरे साथ गाना गारे हैं लेकिन सुरो की इस जंग में आ जाता है खतरनाक ट्विस्ट, जब गिरने लगता है सिकंदर पर ये जूमर। लेकिन इस से पहले की कुछ अन्होनी होती, कुल्फी अपने बाबा को आवाज दे देती है और बचा लेती है सिकंदर की जाग। और इसी के साथ कुल्फी की खोई हुई आवाज भी वापस लॉट आती है। लेकिन घबराईए नहीं, ये हाथसा सिकंदर की प्लानिंगी थी कुल्फी की आवाज वापस लाने के लिए और सिकंदर अपने इस प्लान में काम्याब भी हो गए। कुल्फी अभी कुछ बोल नहीं पा रही है, कुछ गाह नहीं पा रही है, मतलब गाह नहीं पा रही है, वो अच्छे से कुछ बोल भी नहीं पा रही है, उसके आवाज भाणने ही निकल रही है, तो दॉक्टर बताता है कि उसकी डर्द से आवाज भाणने ही निकल रही है, त दरसर कुल्फी का दर्द सिकंदर से देखा नहीं जा रहा था इसलिए उसने ठान लिया कि वो कुल्फी की आवाज वापस लाकर ही रहेगा ताकि वो फिर एक बार सिंगेंग कॉंपेटीशन में हिस्सा ले पाए और लड़े जीत की जा असल में लवली नहीं चाहती कि कुल्फी अमायरा को हराकर जीत हासिल करे इसलिए उसने ये सब शडियंत्र रचा है लेकिन लवली को ये नहीं पता कि अब कुल्फी के साथ उसके बाबा सिकंदर है जो हर कदम पर देंगे कुल्फी का साथ आच्छाग जाच्छाग बुरू